So hello guys guys आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका की। आप सभी को पता है एक बड़ा मुकाबला होने वाला है इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में। गाइस बड़ा मुकाबला इसलिए है, इंडिया तो क्वालिफाई कर चुकी है, आप सभी को पता है सात में से सात मुकाबले जीती है। वही बात करें साउथ अफ्रीका की तो छः मुकाबले जीती है। सात में से छः मुकाबले जीतने के बाद अगर एक मुकाबला और साउथ अफ्रीका जीत लेती है तो वो क्वालिफाई कर जाएगी, जैसा कि आप सभी को पता होगा। बाकी गाइस आप देख सकते हैं ये वर्ल्ड कप का सैंतीसवां मुकाबला है। पाँच नवंबर संडे वाले दिन ये मुकाबला होगा, तो मतलब कई लोग इस मुकाबले को कई गुना ज़्यादा देखने वाले हैं। दो बजे आपको ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा, दोपहर दो बजे लाइव देख सकते हैं। बात करें वेन्यू की तो आप देखेंगे ईडन गार्डन का कोलकाता का ये स्टेडियम रहने वाला है। गाइस ये जो ग्राउंड है ये थोड़ा छोटा ग्राउंड है बाकी ग्राउंड के मुकाबले। अब क्या पॉसिबिलिटी है इस ग्राउंड पर, तो आप सभी को पता है साउथ अफ्रीका अभी तक जितने मुकाबले खेली है उन सभी मुकाबलों में ऑलमोस्ट 300 प्लस का जो है साउथ अफ्रीका ने स्कोर करा है, और कुछ मुकाबले तो ऐसे हैं जिसमें साउथ अफ्रीका ने 400 के आसपास का भी स्कोर करा है। आप सब ये बात जानते हैं। वहीं अगर इंडिया की बात करें तो गाइस इस ग्राउंड पे एक हाईएस्ट स्कोर हैगा 404 का, पाँच विकेट के नुकसान पर वो इंडिया ने बनाया था। तो इसका मतलब ये इंडिया भी हाईएस्ट स्कोर कर सकती है, क्योंकि अभी जो दोनों टीम है इंडिया और साउथ अफ्रीका, दोनों टीम पूरी तरह से फॉर्म में है। दोनों टीम के बैटिंग ऑर्डर फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों टीमों के बॉलिंग सेक्शन के जो प्लेयर्स हैं वो भी फॉर्म में चल रहे हैं। आपने लास्ट मैच तो देखा ही होगा इंडिया का भी, जिसमें से नौ विकेट पेसर्स नहीं निकाले थे। साउथ अफ्रीका का भी आपने मुकाबला देखा होगा, बहुत ही तगड़ी टीम है इस बार वर्ल्ड कप में। बिल्कुल कोई बड़ी बात नहीं है आपको ये दोनों टीम फाइनल में देखने को मिल जाए। सो गाइस मैं तो यही कहूँगा इन दोनों टीमों के ऊपर एक ड्रीम इलेवन टीम तैयार करना काफ़ी ज़्यादा जो है थोड़ा डिफिकल्ट हो जाए, क्योंकि सारे प्लेयर जो हैं बहुत ही ज़्यादा फॉर्म में चल रहे हैं। बाकी आगे देखते हैं तो इसमें फ़िलहाल यही अभी देखने को मिला है कि लगभग 19 मुकाबले के आसपास आई थिंक जो है पहले बैटिंग करने वाली टीम जीतती है, बाकी 13 मुकाबले के आसपास जो है सेकंड बैट करने वाली टीम जीतती है। कहने का मतलब है थोड़ा सा परसेंटेज ज़्यादा है जो फर्स्ट बैट करती है उसका जीतने का। बाकी गाइज मुकाबला है, कुछ पता नहीं कब क्या हो जाए। अब यहाँ पे देखेंगे गाइस तो थोड़ी सी जो इस ग्राउंड में ये है कि किसको हेल्प मिलती है, पेसर्स को या स्पिनर्स को। तो गाइस मैं तो यही कहूँगा कि ग्राउंड का जो ओवरऑल हिस्ट्री बताता है वो कहता है पेसर्स को सबसे ज़्यादा हेल्प मिलती है, पेसर्स को टर्न मिलता है इस ग्राउंड पर, और विकेट भी आपको काफ़ी निकालते हुए दिखेंगे इस मैच में पेसर्स। तो पेसर्स को बिल्कुल ध्यान में रख के जो हमें टीम क्रिएट करनी है। बाकी स्पिनर्स भी निकालते हैं बट पेसर्स जितना नहीं निकाल पाते, लेकिन हमें स्पिनर्स भी वो लेने क्वालिटी वाले स्पिनर्स जो विकेट बिल्कुल निकाल के देंगे। सो गाइज अब आगे चलते हैं कि क्या हमारी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, ड्रीम इलेवन टीम में क्या प्लेयर्स हम पिक कर सकते हैं।
So guys ये अपनी प्लेइंग इलेवन है टीम इंडिया की। गाइस जो हार्दिक पांड्या वो अब नहीं खेल रहे हैं, उनकी जगह जो है प्रसिद्ध कृष्णा आ गए हैं। बट गाइस इस मैच में प्रसिद्ध कृष्णा नहीं खेलेंगे, अपनी यही प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। बाकी अगर बात करें साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका की प्लेइंग इलेवन कुछ इस तरह की, आप वो भी देख लीजिएगा। गाइस प्लेइंग इलेवन तो आप पॉज करके भी देख लीजिएगा। बाकी इंपॉर्टेंट ये कि जल्दी से जल्द जो हम प्लेयर्स देखें कौन कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी गाइस मैंने ये बीच में इसलिए ओपन कर दिया है, ये अपना Telegram channel है Prediction Panditji, link description box में बिल्कुल आपको मिल जाएगा। करना कुछ नहीं है, लिंक पर क्लिक करके Telegram channel पे आपका ओपन हो जाएगा और वहाँ पे ज्वाइन कर लेना। ये सब आपको पता ही होगा। इंपॉर्टेंट है गाइस, क्यों इंपॉर्टेंट है देखिए, मैच शुरू होने से लगभग आधे घंटे पहले देखिए मैंने यहाँ पे आज जो मुकाबला था ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का, मैंने देखिए दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन बिल्कुल प्रोवाइड कराई थी एक्यूरेट। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे नीचे मैंने कुछ अपडेट भी यहाँ पे प्रोवाइड कराया था। साथ ही साथ गाइज इंपॉर्टेंट थी ग्रैंड लीग की टीम। आप देखेंगे गाइज मैंने यहाँ पे ग्रैंड लीग की टीम भी यहाँ पे प्रोवाइड कराई थी टाइम टू टाइम। और उसके बाद जो आपका नया मैच है इंडिया वर्सेस जो है साउथ अफ्रीका, उसके भी वीडियो मैंने प्रोवाइड कराई थी। मेन मकसद यह है कि आपको जो है सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप तक पहुंच जाए टाइम टू टाइम, इसलिए ये जो Telegram channel हैगा ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अब आगे चलते हैं गाइस। सो गाइस आप देखेंगे हमने dream11 ओपन कर लिया है। अब बात करते हैं यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में किन्हें पिक करना है। आप सभी जानते हैं तीन ऑप्शन दे रखे हैं, लेकिन मैं यहाँ पे क्विंटन डिकॉक और क्लासन के साथ गया हूँ। ओके गाइस, उसके बाद हम आगे चलते हैं बैटिंग सेक्शन में। हाँ, अगर आप सोच रहे हो कि खाली क्लासन को लेना चाहते हैं, ले सकते हैं, डिकॉक को खाली लेना चाहते हैं, क्योंकि काफ़ी दोस्त जो हमारे वो खाली डिकॉक के साथ जाना चाहते होंगे, बिल्कुल जा सकते हैं। क्लासन के ऊपर ये भी मैं बताऊंगा कि क्लासन को ड्रॉप करके किन को पिक कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में गाइस चलते हैं, आप देखेंगे रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल, ये तीन खिलाड़ी हमने यहाँ पे पिक करे हैं। गाइस आप यहाँ पे देखेंगे अभी हमने यहाँ पे साउथ अफ्रीका को कोई प्लेयर पिक नहीं करा, वो भी आगे देखेंगे क्यों क्या कैसे। अब यहाँ पे देखेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में हमने यहाँ पे तीन ऑलराउंडर पिक करे हैं, मार्करम, जेनसन और रविंद्र जडेजा। उसके बाद गाइस हम बॉलिंग सेक्शन में चलते हैं, तो तीन बॉलर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव। अब आप सोच रहे होंगे कगिसो रबाडा को क्यों क्यों पिक नहीं करा, आप सोच रहे होंगे गाइस कि मोहम्मद सिराज ने जो है पिछले मैच में तीन विकेट निकाली थी, आपको इनने क्यों पिक नहीं करा, तो वो भी हम देखते हैं आगे क्या होता है। इससे पहले नेक्स्ट करते हैं। फिर गाइस नेक्स्ट करने के बाद हम ये देखेंगे कि जो हमारे जो प्लेयर्स हैं उनमें कैप्टन वाइस कैप्टन कौन रहेगा, क्योंकि गाइस अभी जो है कैप्टन वाइस कैप्टन फिक्स नहीं है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स हैं जो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहुत ही अच्छी पिक रहेंगे। बट फिलहाल के लिए आप देखेंगे Virat Kohli as a captain और de Kock as a vice captain.
अब यहाँ पे एक बार प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं, मेन जॉब जो अब स्टार्ट होगा। आप यहाँ पे देखेंगे कि कुछ लोग हमारे, कुछ दोस्त हमारे जो है क्लासन के साथ नहीं जाना चाहते। वो मैंने स्टार इसलिए बना दिया कि क्लासन के ऊपर जो है बाद में जो अपडेट होता है वो टेलीग्राम चैनल पे मैं दे दूंगा कि क्लासन को अगर ड्रॉप करते हैं तो आप क्या कर सकते हैं। यहाँ पर आप कोई बैटर ऐड कर सकते हैं, वांद्रे दुसेन हो गए या इनको ऐड करना चाहे कर सकते हैं। बाकी अगर उनको ऐड नहीं कर चा-, करना चाहते तो नीचे आएंगे तो बॉलिंग सेक्शन मोहम्मद सिराज को ऐड कर सकते हैं या रबाडा को ऐड कर सकते हैं। किसी एक, किसी एक ऑलराउंडर को ड्रॉप कर रहेंगे तो उसके बाद भी आप किसी एक प्लेयर को ऐड कर सकते हैं, क्योंकि गाइस मैंने बताया सारे ही खिलाड़ी बहुत ही बेहतरीन हैं। बाकी अगर यहाँ पे देखते हैं तो गाइस अगर इंडिया पहले बॉलिंग करेगी तो बिल्कुल आप क्लासन को ड्रॉप करके आप चाहें तो मोहम्मद सिराज को ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। बाकी गाइस यहाँ पर, अ, जो भी अपडेट वगैरह रहता है, क्या कुछ चेंजेस, चेंजेस तो गाइस रहेंगे। देखिए ऑलमोस्ट दो चेंजेस आप मान के चलिए, टीम में दो प्लेयर का चेंजेस बिल्कुल रहेगा, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं अपडेट करके बता दूंगा या वीडियो बना के बता दूंगा। बाकी गाइस एक और मैंने तैयार कर रखी है टीम, उसको भी मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा बैक करके। एक टीम और मैंने तैयार करी थी अभी फ़िलहाल में, तो इस टीम में आप देखेंगे इस टीम में मैंने खाली क्लासन के साथ गया हूँ, ये थोड़ा सा रिस्की है मामला, क्लासन के साथ खाली गया हूँ। बैटिंग सेक्शन में देखेंगे मैंने विराट कोहली, श्रेयस अय्यर और वांद्रे दुसेन के साथ गया हूँ। ना मैंने यहाँ पे रोहित शर्मा को पिक करा है, ना मैंने यहाँ पे शुभमन गिल को पिक करा। क्यों पिक नहीं करा? देखिए गाइस थोड़ा सा जो है रिकॉर्ड थोड़ा सा ख़राब है रोहित शर्मा का हेड टू हेड में साउथ अफ्रीका के खिलाफ, इसलिए गाइस मैंने इन दोनों को पिक नहीं किया, क्योंकि अच्छी, अ, बॉलिंग हो सकती है साउथ अफ्रीका की तरफ से, क्योंकि फॉर्म में चल रहे हैं, तो क्या पता जल्दी ही पाँच से दस ओवर में अगर रोहित शर्मा शुभमन गिल का विकेट गिर गया तो हमें फिर वहाँ पे कौन बैक करेगा, तो इसलिए यहाँ पे विराट कोहली और श्रेयस अय्यर को पिक करा है। बाकी नीचे आएंगे ऑलराउंडर गाइस वही हैं जो मैंने उस वाली पिछले टीम में रखे हैं। अब यहाँ पे नीचे बॉलिंग सेक्शन में नज़र डालिए। अब बॉलिंग सेक्शन में आप देखेंगे मोहम्मद शमी, बुमराह, मोहम्मद सिराज और यहाँ पे कगिसो रबाडा को पिक करा है। अब मैंने यहाँ पे क्या करा है, मैंने यहाँ पे जो कुलदीप यादव को ड्रॉप करा है, क्योंकि गाइस किसी ना किसी को ड्रॉप तो करना पड़ेगा और इतना रिस्क लेना पड़ेगा, क्योंकि प्लेयर फिर कहाँ से करेंगे। उसके अलावा आप देखेंगे अगर आप सोच रहे हो कि मार्करम एक बड़ी पिक है, अगर इनको ड्रॉप करने का रिस्क लेना चाहते हो तो ले सकते हैं, या फिर रविंद्र जडेजा को, क्योंकि रविंद्र जडेजा, जडेजा का ये है कि स्पिनिंग भी कर लेते हैं अच्छी खासी और उसके अलावा बैटिंग भी कर लेते हैं, तो दोनों साइड से पॉइंट दिला सकते हैं। बहुत ही थोड़ा सा मतलब डिफिकल्ट है इस दोनों ही जो है टीमों के लिए जो है वो dream11 team तैयार करना। बाकी तैयार करके मैंने दिखा दिया, और जो भी पॉसिबल रहती है, जो भी फाइनल टीम जो है वो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया। बिल्कुल गाइस मैच स्टार्ट होने से थोड़ी देर पहले टॉस होने के बाद आपको कंफर्म dream11 की टीम मिल जाएगी। वीडियो पसंद आई हो तो गाइस लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर लीजिए।